तो हाजिर हूँ एक बार फिर से आपके बीच एक न्यू क्रॉप लेके। One of the most important fibre crop cotton के बारे में पढ़ेंगे आज अपने। मेरा नाम है गोविंद tirdiya, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Tirdiya classes. Video start करने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पर न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक, क्लिक जरूर कर लें, जिससे आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। कॉटन का जो बॉटनिकल नाम है वो है गॉसिपियम, गॉसिपियम स्पीसीज, फैमिली मालवेसी, और इसकी जो पुरानी फैमिली है वो है बोम्बेसी। कॉटन का ओरिजिन इंडिया, फाइबर क्रॉप्स में कॉटन फर्स्ट नंबर है, सेकंड नंबर पर जूट है। कॉटन एक डीप रूटेड क्रॉप है और tap root, tap root type होता है। टेप रूट यानी कि इसकी जो रूट होती है वो मतलब ब्रांचेड नहीं होती। कॉटन को अपने रो क्रॉप कहते हैं और इसका जो फ्रूट है वो कैप्सूल या बॉल। अप्रेजल फाइबर का किंग कहते हैं कॉटन को, और कॉटन को अपने वाइट गोल्ड भी कहते हैं। The long outgrowth forms the staple और lint, while shorter outgrowth form fuze. Cotton के अंदर अपने टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी यूज करते हैं। जो बीटी कॉटन होता है, ये जो बॉलवर्म होता है पेस्ट, इसके प्रति इफेक्टिव होता है। बीटी कॉटन क्या होता है? बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो बैक्टीरिया होता है उसकी जो जीन होती है वो इसको इसमें ट्रांसफ़र करते हैं कॉटन के अंदर, इसलिए ये जो बीटी कॉटन टॉक्सिक होता है बॉलवर्म, बॉलवर्म के लिए। टू टाइप की ब्रांच होती है कॉटन के अंदर। वेजिटेटिव ब्रांच को मोनोपोडियल कहते हैं और जो रिप्रोडक्टिव ब्रांच होती है उसको अपने सिम्पोडियल कहेंगे। ये टर्म सुनी होगी आपने कॉटन के अंदर, स्क्वायर और ब्रैक्टियोल्स या फ्लावर बड। चलो अपने ये दोनों टर्मों की इमेज से समझते हैं। स्क्वायर क्या होता है? ये जो इमेज में दिखा रखा है ये पूरा, इसको बोलते हैं स्क्वायर। ये पिरामिड शेप की ग्रीन स्ट्रक्चर होती है, इसको अपने कहते हैं स्क्वायर। और जो ये ब्रैक्टियोल्स और जो फ्लावर बड होता है ये क्या होता है? ये जो ट्रायंगुलर शेप की जो लीफी स्ट्रक्चर होती है, ये तीन होती है, जो ये बाहर जो तीन होती है ये ट्रायंगल शेप की, इसको अपने ब्रैक्टियोल्स या फ्लावर बड कहते हैं। और 18 से 24 दिन बाद में, स्क्वायर के 18 से 24 दिन बाद में कॉटन के अंदर फ्लावर ओपन होता है, यानी कि ये इस पूरे को अपने कहेंगे स्क्वायर। और इसके बाहर ये जो तीन लीव्स होती है, तीन ट्रायंगुलर टाइप की, इसको अपने ब्रैक्टियोल्स या फ्लावर बड कहेंगे। और यहाँ से 18 से 24 दिन बाद में यहाँ से निकलता है, इसमें फ्लावर निकलता है इस स्क्वायर से। तो जिसने कॉटन को फील्ड में देखा है वो आराम से समझ जाएगा।
गिनिंग क्या होती है? Separation of fibre from the seed cotton, यानी सीड कॉटन से फाइबर को अलग करना गिनिंग कहलाता है। गिनिंग जो होती है thirty to thirty five percent होती है। गिनिंग परसेंट निकालते कैसे हैं? इसका फॉर्मूला है weight of lint, weight of lint multiply by hundred divide by weight of seed cotton. फिर है टॉपिंग। टॉपिंग क्या होती है? Removal of terminal bud of the main stem. फिर नेक्स्ट है डिलिंटिंग। डिलिंटिंग क्या होती है? Delinting is the process of removal of fuzz from the seed coat in cotton. Delinting करते हैं किससे? ये कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड से करते हैं। कॉटन के अंदर जो मोस्टली हर्बिसाइड यूज होता है वीड कंट्रोल के लिए वो है डायूरॉन। कॉटन फाइबर क्या होता है? Cotton fibre is an elongation and outgrowth of an epidermal cell of seed coat. दो टर्म सुनी होती है, सुनी होगी आपने, cotton seed and seed cotton. Seed cotton दोनों में क्या डिफरेंस होता है? जो कॉटन सीड होता है ये क्या होता है? Seed of the cotton plant, यानी जो कॉटन प्लांट का जो सीड होता है उसको कहते हैं कॉटन सीड। और जो सीड कॉटन होता है the cotton fibre with seed still attached, यानी कि जो कॉटन का फाइबर होता है सीड से अटैच रहता है, यानी कि सीड और कॉटन के फाइबर दोनों कहेंगे सीड कॉटन, और जो अकेला सीड होता है कॉटन का उसको कहेंगे कॉटन सीड। फाइबर की फाइनेंस को माइक्रोनियर से मेजर करते हैं। फाइबर की लेंथ और फाइबर की फाइननेस ये दोनों जेनेटिक ट्रेट्स हैं। फाइबर की मैच्योरिटी को एरियोलोमीटर से मेजर करेंगे, और जो फाइबर का थिकनेस है उसको नेपिनेस से। Spinning performance measured by number of count. Spinning performance क्या होती है? यानी कि कॉटन के कॉटन के फाइबर से जो थ्रेड बनते हैं ना उसको कहते हैं अपने स्पाइनिंग प्रोसेस, यानी कि थ्रेड बनाने की जो प्रोसेस होती है उसको स्पाइनिंग प्रोसेस कहेंगे अपने। जो वन बॉल होती है कॉटन उसका जो वेट होता है वन वन सेवेंटी के जी। फाइबर की लेंथ को चार टाइप में डिवाइड किया है अकॉर्डिंग टू लेंथ, यानी जैसे short staple, medium staple, long staple, extra long staple. Short staple की जो फाइबर की लेंथ होती है वो होती है less than twenty two point six M M. Medium staple की होती है, सॉरी ये twenty four point six M M है, और जो मीडियम स्टेपल की होती है वो होती है twenty four point six to thirty point nine M M. Long staple की होती है more than thirty point nine M M, और एक्स्ट्रा लॉन्ग स्टेपल की होती है more than thirty three point four M M. Stenosis of cotton ये वायरस से होता है, ग्रा, ग्राफ्ट ट्रांसमिसिबल वायरस से होता है ये। इसमें क्या होती है, जो लीफ होती है कॉटन की वो स्टंटिंग हो जाती है, यानी कि उनकी ग्रोथ रुक जाती है और स्मॉल हो जाती है, छोटी हो जाती है लीफ। एक्सिलरी बड जो होता है वो उनकी ज़्यादा ग्रोथ होती है। Stimulation of axillary bud, bushy growth of the plant, plant मतलब ऐसे बुशी टाइप का हो जाता है, उसमें स्टेरिलिटी हो जाती है प्लांट के अंदर।
टू फोर डी इंजरी क्या होती है, सुना होगा आपने कि कॉटन के अंदर अपने अगर टू फोर डी अप्लाई करें तो मतलब कि कॉटन में इंजरी होती है। क्या होती है, कॉटन जो क्रॉप होती है वो हाईली सेंसिटिव होती है टू फोर डी के प्रति, injured by spray drift. Cotton plant को अगर एक्सपोज करेंगे यानी कि टू फोर्टी उसमें अप्लाई करेंगे तो वो इंजरी शो करेगा, उसको अपने कहते हैं stripping, strapping. Scorching, rolling, puckering of cotton leaf, यानी कि टू फोर डी से जो लीफ होती है, ये सिम्टम है लीफ के, ये इस इमेज में दिखा रखे हैं मैंने, यानी कि स्कॉर्चिंग, रोलिंग एंड पुकरिंग, ये इस टाइप मतलब रोलिंग टाइप की जो लीफ होती है वो मुड़ जाती है, जिससे क्या होता है फोटोसिंथेसिस जो होता है वो इनहिबिट हो जाता है कॉटन के अंदर। टू फोर डी रेसिस्टेंट जो कॉटन है, यानी कि एक जीन है टी एफ डी ए, ये gene two four D resistant, two four D के प्रति रेसिस्टेंट है। अल्ट्रा नैरो रो कॉटन, नाम से ही पता लग रहा है अल्ट्रा नैरो रो, यानी कि इसके अंदर जो रो टू रो स्पेसिंग होती है वो मतलब काफ़ी कम होती है, nineteen centimetre, nineteen square centimetre होती है। ये कॉन्सेप्ट यूएसए के अंदर डेवलप हुआ था सबसे पहले। इसके अंदर जो प्लांट पॉपुलेशन होती है वो two lakh seventy seven thousand plant per hectare, यानी कि जगह इसमें अपने रो टू रो की स्पेसिंग कम रखेंगे तो प्लांट पॉपुलेशन इसमें ज़्यादा होगी। By producing cotton in narrow row and increasing the density of plant population, more cotton is grown per area at a lower cost. यानी कि रो टू रो स्पेसिंग इसमें अपने कम कर देते हैं, उससे क्या होता है प्लांट की डेंसिटी बढ़ जाती है, यानी कि पर एरिया इसमें जो कॉटन ज़्यादा प्रोड्यूस होती है यील्ड ज़्यादा होती है लोअर कॉस्ट पर। ये देखो इमेज में दिखा रखा है मैंने, इसमें काफ़ी पास पास में ग्रो कर रखा है कॉटन। वैसे कॉटन वाइड रो क्रॉप होती है वैसे तो। कॉटन क्लासिफिकेशन, कॉटन का क्लासिफिकेशन, कॉटन की चार स्पीसीज होती है, गॉसिपियम आर्बोरियम, गॉसिपियम हर्बेसियम और फिर है गॉसिपियम हिर्सुटम और गॉसिपियम बारबेडेंस। इसमें दो देसी कॉटन की होती है और दो अमेरिकन कॉटन। ये जो गॉसिपियम आर्बोरियम, इसको अपने देसी कॉटन कहते हैं। इसमें जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो twenty six, twenty nine percent area पर ग्रो की जाती है। ये फाइबर की लेंथ जो होती है इसकी one point two five to two point one zero centimetre. और जो गॉसिपियम हर्बेसियम होती है इसको अपने कहते हैं देसी कॉटन। इसके अंदर जो क्रोमोसोम नंबर होते हैं वो ट्वेंटी सिक्स होते हैं। ये ट्वेंटी वन परसेंट एरिया पर एरिया पर ग्रो किया जाता है और इसकी जो फाइबर की लेंथ होती है वो one point two five to two point three zero centimetre. फिर है गॉसिपियम हिरसुटम अमेरिकन कॉटन, सबसे ज़्यादा ये ग्रो की जाती है, ये पचास परसेंट एरिया पर यही ग्रो की जाती है ओनली फिफ्टी टू, यानी कि इसमें जो क्रोमोसोम होते हैं वो होते हैं फिफ्टी टू। फाइबर की लेंथ होती है one point eight to three point one centimetre. Last है गॉसिपियम बारबेडेंस, इसको सी आइलैंड कॉटन भी कहते हैं। इसके अलावा इसको अपने इजिप्टियन कॉटन कहते हैं। इसको ओनली अपने फाइबर पर्पज के लिए ग्रो की जाती है। इसमें क्रोमोसोम नंबर फिफ्टी टू, इसकी फाइबर की लेंथ होती है three point six two five centimetre. इसका फाइबर है बहुत अच्छा होता है, यानी कि वेरी फाइन फाइबर।
Climate warm warm season crop है, खरीफ के अंदर ग्रो करते हैं इसको। टेम्परेचर जो होता है इसका जर्मिनेशन के लिए वो sixty degree centigrade, sixteen degree centigrade होता है। वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए twenty one to twenty seven degree centigrade, twenty seven to thirty two degree centigrade and cool night during fruiting. Forty three degree तक ये टेम्परेचर को टॉलरेट कर जाती है cotton crop. Can not stand against frost. Soil जो होती है सबको पता है ब्लैक कॉटन टाइप की सॉइल होती है इसमें, लेकिन सैंडी नहीं होगी इसमें। इसके अलावा एलुवियल भी होती है, सैंडी लोम भी, सैंडी लोम में भी ग्रो कर सकती है, लेकिन सैंडी नहीं हो सकती। Sowing time first fortnight of May, sowing depth four to five centimetre. Seed seed rate BT cotton की होती है one to one point five K G per hectare. और जो प्लांट होते हैं वो टेन टेन थाउजेंड प्लांट होते हैं पर हेक्टर। अमेरिकन कॉटन के लिए सीड रेट होती है fifteen to twenty five K G per hectare. Desi cotton के लिए होती है ten to eighteen K G per hectare. और जो हाइब्रिड की सीड रेट होती है वो two to three K G per hectare. Spacing की बात करें तो अमेरिकन कॉटन की होती है sixty to forty five centimetre, desi cotton की sixty to thirty centimetre, hybrid की होती है hundred to sixty centimetre. Major diseases of cotton, first है बैक्टीरियल डिजीज। बैक्टीरियल के अंदर फर्स्ट है एंगुलर लीफ स्पॉट और ब्लैक आर्म जो जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस से होती है। फिर है बैक्टीरियल ब्लाइट, ये होती है जेंथोमोनास सिट्री सब स्पीसीज मालवेसियरम। फिर है फंगल डिजीज जो होती है मतलब फर्स्ट है इसमें फ्यूजेरियम विल्ट जो फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम फॉर्मा स्पीसीज वैसिनफेक्टम से होती है। फिर नेक्स्ट है ग्रे मिल्ड्यू या दहिया डिजीज, ये रमुलेरिया एरियोला से होती है। फिर है एंथ्रेक्नोज, ये होता है अपने कोलेटोट्राइकम गोसिपाई। फिर है रूट रोट डिजीज, ये होता है राइजोक्टोनिया बटाटिकोला से। फिर है लीफ स्पॉट या ब्लाइट डिजीज, ये होती है अल्टरनेरिया मैक्रोस्पोरा से होती है ये डिजीज। अब कुछ वायरल डिजीज की बात करते हैं। सबसे पहले लीफ कर्ल, ये कॉटन लीफ कर्ल वायरल से होती है। इसका जो वेक्टर है वो वाइट फ्लाई होता है। फिर है लीफ क्रम्पल, ये भी कॉटन लीफ कर्ल वायरस से होती है। फिर है लीफ रोल मोजेक और leaf mottle and terminal stunt, ये चारों वायरस होती है, लेकिन ये जो virus suspected virus, suspected virus मतलब इसकी ईटियोलॉजी का पता नहीं चला है अभी तक। Major insect pest of crop, आपको पता हो तो Cotton crop को अपने इंसेक्ट पेस्ट का हब कहते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा इंसेक्ट पेस्ट होते हैं Cotton crop के अंदर, इसलिए इसमें सबसे ज़्यादा पेस्टिसाइड यूज होता है।
सबसे पहले अमेरिकन बॉलवर्म, जिसका साइंटिफिक नाम है हेलिकोर्पा आर्मीजेरा। फिर नेक्स्ट है स्पॉटेड बॉलवर्म, साइंटिफिक नाम ईरियस विटेला। इसके अलावा एक स्पाइनी बॉलवर्म होता है जिसका साइंटिफिक नाम होता है ईरियस इंसुलाना। फिर है पिंक बॉलवर्म, ये पैक्टिनोफोरा गोसिपाइला, ये सबसे ज़्यादा डेंजरस पेस्ट है कॉटन का, पिंक बॉलवर्म। बीटी कॉटन इसके प्रति मतलब इफेक्टिव है इसके अगेंस्ट। फिर है सकिंग पेस्ट है कुछ, जैसे जैसिड जो ग्रीन लीफ ऊपर कहते हैं, अमरेस्का बिगटुला, बिगटुला से होता है ये। फिर है थ्रिप्स, इसका जो साइंटिफिक नाम है वह थ्रिप्स टेबेकी। फिर एफिड, ये एफिस गोसिपाई। वाइट फ्लाई का साइंटिफिक नाम है बेमिशिया टेबेकी। और रेड कॉटन बग का जो साइंटिफिक नाम है वो है डिस्टर्कस कोइनिकी। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर, कॉटन के फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर। तिड़क, सबने सुना होगा ये तिड़क, ये होती है ड्यू टू अर्ली सोविंग है वाटर स्ट्रेस। फिर है रेड लीफ, ये होती है due to inadequate nutrient and low temperature. जो अमेरिकन कॉटन होती है इससे ज़्यादा ससेप्टेबल होती है, अमेरिकन कॉटन और इजिप्टियन कॉटन दोनों। फिर है लिटिल लीफ, जो जिंक की डेफिशिएंसी से होती है। फिर लास्ट है क्रिंकल लीफ, ये होती है मैंगनीज की टॉक्सिसिटी से। ये चार डिसऑर्डर है कॉटन के। फिर है कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज। जैसे फर्स्ट है गोसिपियम आर्बोर आर्बोरियम की वैरायटीज है, इसमें लोहित, विरनार। फिर गोसिपियम हर्बे हर्बेशियम की वैरायटीज है, जैसे दिग्विजय, संजय। फिर है गोसिपियम हिरसुटम, गोसिपियम हिरसुटम की वैरायटी है जी एन जी अगेती, गंगानगर अगेती। फिर है बीकानेर बीकानेरी नरमा, महालक्ष्मी महालक्ष्मी। फिर है एम सी यू फाइव, ये जो एम सी फाइव है एक्स्ट्रा लॉन्ग स्टेपल वैरायटी है हिरसुटम कॉटन की, यानी कि स्टेपल जो होता है काफ़ी लॉन्ग होता है। फिर गोसिपियम बारबेडेंस की वैरायटी है सुवीन, सुजाता। ये सुजाता फर्स्ट स्पाइनिंग वैरायटी है इजिप्टियन कॉटन की, जो इंडिया से इंडिया के अंदर रिलीज हुई है। हाइब्रिड की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हाइब्रिड में एच फोर, जो फर्स्ट कॉमर्शियल हाइब्रिड हाइब्रिड है, जो डेवलप किया था डॉक्टर सी टी पटेल ने। ये गुजरात एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सूरत के अंदर डेवलप हुआ नाइनटीन सेवेंटी के अंदर। ये इंट्रा हिरसुटम का क्रॉस है, किसके बीच में? G sixty seven G sixty seven और अमेरिकन नेक्टरलेस, यानी दोनों हिरसुटम स्पीसीज है ये। फिर है Varalakshmi, Varalakshmi first inter specific hybrid है बिटवीन गोसिपियम हिरसुटम और गोसिपियम बारबेडेंस। ये यूएस धारवाड़ कर्नाटका से रिलीज हुआ है। फिर है मरु विकास, इसका दूसरा नाम है राज एच एच सिक्सटीन। ये फर्स्ट हाइब्रिड है हिरसुटम का जो राजस्थान राजस्थान में रिलीज हुआ है। फिर है सविता सूर्या धनलक्ष्मी और लास्ट है H triple seven. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो हमारे YouTube channel tirdiya classes को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।